जब भी हम लोग होटल या रेस्टोरेंट जाते हैं तो वहाँ सिरके वाला प्याज ज़रूर आता है और उसे हम लोग खाना खाने से पहले ही दो चार प्याज ऐसे ही खा लेते हैं। इसका स्वाद बहुत ही अच्छा होता है। पर हम लोग सोचते हैं कि इसे कैसे बनाया जाता है और घर में इसे इतना ही अच्छा और इतना ही टेस्टी कैसे बना सकते हैं। तो आइए आज मैं आपको बताती हूँ रेस्टोरेंट स्टाइल घर में सिरके वाला प्याज कैसे बनता है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएँ कि हमारे वीडियो आपको कैसे लगते हैं। तो आइए देखते हैं इसे कैसे बनाया जाता है। यहाँ पर मैंने छोटे साइज़ के प्याज लिए हैं, जिसे मैंने अच्छी तरह से छील लिया है और साफ़ पानी से धुलकर सुखा लिया है। इसे मैंने कॉटन के कपड़े से पोंछ लिया था ताकि एक्स्ट्रा पानी इसका सूख जाए। अब मैं इसे बीच से इस तरह से कट कर लूँगी ताकि जब मैं इसे सिरके में डालूँ तो सिरका प्याज के अंदर तक अच्छी तरह से भर जाए। इसी तरह से सारे प्याज को बीच से कट कर लेंगे। अब एक बॉल लेते हैं। अब इसमें मैं एक चम्मच नमक डाल रही हूँ और दो चम्मच चीनी डालेंगे। इसमें पाँच छः काली मिर्च, दो लौंग और एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का लिया है मैंने। अब इसे भी इसमें डाल देंगे। अब इसमें एक कप पानी डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसे तब तक मिक्स करेंगे जब तक कि चीनी और नमक अच्छी तरह से इसमें घुल ना जाए। चीनी और नमक पानी में अच्छी तरह से घुल चुका है। अब इसमें डालेंगे आधा कटा हुआ चुकंदर। चुकंदर को मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। इसे भी अच्छी तरह से मिला देंगे। इससे सिरके वाले प्याज में बहुत ही अच्छा कलर और मिठास भी आ जाता है। यहाँ पर मैंने दो इंच अदरक लिया है। इसे भी मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको कलर और थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए तो आप यहाँ पे थोड़ा फूड कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं, पिंक कलर या ऑरेंज कलर। यहाँ सात आठ हरी मिर्च मैंने ली है। हरी मिर्च को मैंने बीच से कट कर लिया था। अब इसमें एक कप मैं डालूँगी विनेगर, सफ़ेद सिरका है ये। अब इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लें। सिरके में अदरक और हरी मिर्च डालने से चीनी और चुकंदर की मिठास को ये बैलेंस कर देता है। ये देखिए, ये अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब इसमें डालेंगे प्याज। इस तरह से इसमें प्याज को डाल दें।
सारे प्याज को मैंने सिरके में डाल दिया है। इसे ऊपर नीचे करके अच्छी तरह से मिला दें। अगर सिरका थोड़ा कम लगे तो आप इसमें आधा कप सिरका और डाल दें। मुझे इसमें सिरका थोड़ा कम लग रहा है तो आधा कप सिरका मैं और डाल रही हूँ। अब इसे अच्छी तरह से फिर से मिला देंगे। अगर आपको सिरके वाले प्याज का कलर थोड़ा डार्क चाहिए तो आप इसमें चुकंदर की संख्या थोड़ा और बढ़ा दीजिए। यानी मैंने हाफ डाला है तो आप एक पूरा चुकंदर इसमें डाल दें तो कलर प्याज के ऊपर बहुत ही अच्छा आ जाता है और इस कलर का कोई नुकसान भी नहीं होता है। यहाँ पर मैं थोड़े टुकड़े चुकंदर के और डाल दे रही हूँ। चुकंदर वैसे भी हमारे शरीर के लिए बहुत ही अच्छा होता है, हमारे शरीर में ब्लड को बढ़ाता है और बहुत ही फ़ायदेमंद होता है ये। अगर आपको रेस्टोरेंट स्टाइल स्वाद चाहिए सिरके वाले प्याज का तो आप इसे 24 घंटे के लिए ढककर रख दें ताकि सिरका अच्छी तरह से प्याज के अंदर भर जाए और चुकंदर का बहुत ही अच्छा कलर प्याज के ऊपर आ जाए। तो इसे मैं 24 घंटे के लिए ढककर रख देती हूँ। 24 घंटे बीत चुका है। अब देखिए प्याज के ऊपर कितना अच्छा पिंक कलर आ गया है। लग रहा है ना बिल्कुल होटल और रेस्टोरेंट की तरह ये प्याज। इसमें से एक प्याज को लेकर मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए प्याज के अंदर तक सिरका बिल्कुल भर चुका है। सिरके वाला प्याज बनकर बिल्कुल तैयार है। अब मैं इसे एक शीशे के जार में इस तरह से भर लेती हूँ। इस जार को आप फ्रिज में 15 से 20 दिन के लिए रख दें और प्याज निकाल कर खाते रहें। ये बिल्कुल ख़राब नहीं होता है। जब प्याज ख़त्म हो जाए तो इसी सिरके में फिर से आप प्याज को छील कर डाल दें और फिर इसे यूज करें। तो आप इसे खाने के साथ एंजॉय करें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद।